Shri Krishna Janmashtami को लेकर मंदिरों में तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। पूरे भारत में श्री कृष्ण जन्माष्टमी की धूम अलग ही देखने को मिलती है। कृष्ण जन्माष्टमी पर मंदिरों को सजाया जाता है और लड्डू गोपाल का झूला भी सजाया जाता है। आपको बता दें कि Nandgaon,बरसाना और मथुरा में जन्माष्टमी का महोत्सव एक हफ्ते पहले ही शुरू कर देते हैं। भगवान श्री कृष्ण की मधुर चंचल लीलाओं का वर्णन और दर्शन करने को मिलता है। भगवान कृष्ण के भक्त भक्ति में झूमते और नाचते गाते नजर आते हैं। भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण की कई लीलाओं के बारे में आपने बखूबी सुना होगा, लेकिन आपने ऐसी काफी श्री कृष्ण की लीलाओं के बारे में नहीं सुना होगा जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। भगवान कृष्ण के कुल 108 नाम हैं, जिनमें गोविंद, गोपाल, घनश्याम, गिरधारी, मोहन, बांके बिहारी, बनवारी, चक्रधर, देवकी नंदन, हरि और कन्हैया प्रमुख हैं। अपने गुरु संदीपनी को गुरु दक्षिणा देने के लिए भगवान ने उनके मृत बेटे को जीवित कर दिया था। श्री कृष्ण की कुल 16,108 पत्नियां थीं, जिनमें से 8 पटरानियां थीं। कृष्ण देवकी की 8वीं संतान थे, 7वीं संतान बलराम थे। आपको बता दें कि भगवान ने बाकी 6 संतानों को भी देवकी से मिलवाया था। क्या आप जानते हैं कि श्री कृष्ण से भगवत गीता सबसे पहले अर्जुन ने नहीं बल्कि हनुमान ने सुनी थी। हनुमान कुरुक्षेत्र के युद्ध के दौरान अर्जुन के रथ में सबसे ऊपर सवार थे। ऐसा कहा जाता है कि श्री कृष्ण के मानव अवतार का अंत एक शिकारी के तीर से हुआ था। अभी के लिए बस इतना ही। बने रहिए पायनियर हरियाणा के साथ। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।